corona काल में आम की खेती कुछ किसानों के लिए वरदान बन गई है। हालांकि कोरोना काल में इसकी कीमत में कमी आई, लेकिन फिर भी ये रोजगार का बेहतर साधन बन गया है। ऐसे ही खुशहाल किसान चक्रधरपुर के हैं, जिन्होंने कई एकड़ में खेती की है।
कोरोना महामारी को लेकर एक ओर जहां लोगों के सामने रोजगार के संकट आ गए हैं, वहीं चक्रधरपुर अनुमंडल के सोनुआ के राघोई गांव के ग्रामीण आम की खेती से अच्छी आमदनी कर रहे हैं। इस गांव के अधिकांश ग्रामीण किसान पिछले एक दशक से आम की खेती से जुड़े हुए हैं। राघोई गांव पूरे जिले में आम की बेहतर खेती के लिए प्रसिद्ध है।
खेती बहुत अच्छा होती है, लेकिन बिक्री के लिए हम लोग को बहुत मुश्किल होता है। ये lockdown में माने बहुत दिक्कत हो रहा है। नहीं तो पहले व्यापारी घर तक आते थे और घर से ले जाते थे, और अभी केवल सोनुआ और चक्रधरपुर में ही बिक रहा है।
राघोई गांव के किसान अपने आम के फल चक्रधरपुर और सोनुआ के बाजार में बेचते हैं। यहाँ के आम काफी स्वादिष्ट होने से लोग इसे काफी पसंद करते हैं। राघोई गांव के किसान अपने बागानों के आम के फल बेचकर अच्छी आमदनी कर रहे हैं।
साल तो आता नहीं है फल, एक एक साल छोड़ के आता है। लगभग 20-25 हजार तक हम लोग को प्रत्येक किसान एक एकड़ में कमा लेता है। जो 40 पौधा एक एकड़ मानते हैं उसको उतना कमा लेता है।
हालांकि कोरोना को लेकर लगे lockdown के दौर में यहाँ के किसानों के आम की बिक्री भी कम हो गई। यहाँ के किसानों के मुताबिक पहले शहर के व्यापारी इनके गांव आकर आम खरीद कर ले जाते थे। बाजार की कमी और मंडी के अभाव में यहाँ के किसानों को अपने फलों का उचित मूल्य नहीं मिल पा रहा है।
यहाँ राघोई गांव में किसान जो आम की खेती करते हैं, ये इनके आमदनी का जरिया है और ये आमदनी का अच्छा स्रोत है। लेकिन अभी lockdown के कारण यहाँ पर दूर के जो बड़े शहरों के व्यापारी नहीं आ रहे हैं, जिससे इनको उचित मूल्य नहीं मिल रहा है। और यहाँ के किसानों के बारे में क्षेत्र के लोग भी जानते हैं और जिला प्रशासन भी जानती है। और क्षेत्र में ये गांव आम की खेती के लिए प्रचलित है और यहाँ के मेहनतकश किसान आम की खेती से अपने आप को समृद्ध किसान बनाए हुए हैं। Rupesh Kumar, news11 Bharat, Chakradharpur.